नमस्कार, आज हम भारतीय संसद के लोकप्रिय सदन लोकसभा के बारे में अध्ययन करेंगे। भारतीय जो संसद है, उसके दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। और भारतीय संसद है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों से मिलकर के बनी हुई है। ऐसा हमारे संविधान के अनुच्छेद 79 में लिखा गया है। आज हम चर्चा करेंगे भारतीय संसद के जो लोकप्रिय सदन है, लोकसभा, उसके बारे में। जैसा कि भारतीय संसद के दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा है, उसका प्रथम जो गठन है, वह 17 अप्रैल 1952 को हुआ था और इसकी प्रथम जो बैठक है, वह 13 मई 1952 को हुई थी। दो ऐसे अनुच्छेद हैं जिससे हम लोकसभा की रचना और उसके गठन के बारे में अध्ययन करेंगे। अनुच्छेद 81 तथा अनुच्छेद 331 में इसका प्रावधान किया गया है। लोकसभा को लोकप्रिय सदन भी कहा जाता है। इसको लोकप्रिय सदन कहने के पीछे मुख्य जो कारण है, वह यह है कि ये जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है। मूल संविधान में लोकसभा की जो सदस्य संख्या थी, वो 500 निर्धारित की गई थी। लेकिन इसके पश्चात संविधान सभा की जो सदस्य संख्या है, उसमें वृद्धि की गई और यह इकतीसवें संविधान संशोधन जो कि 1974 में हुआ था, उसमें लोकसभा की जो सदस्य संख्या है, उसको अधिकतम पाँच सौ बावन हो सकती है, ऐसा प्रावधान किया गया। लेकिन वर्तमान में लोकसभा की जो सदस्य संख्या है, वह 545 है, जिसमें 530 राज्यों के प्रतिनिधि हैं और 13 संघ राज्य क्षेत्र के प्रतिनिधि हैं। इसके अलावा दो राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्देशित किए जाते हैं एंग्लो इंडियंस के। तो हमने ये देखा कि लोकसभा की जो सदस्य संख्या है वो पहले 500 थी और अधिकतम है वो पाँच सौ बावन हो सकती है, जो कि इकतीसवें संसद संविधान संशोधन द्वारा निर्धारित की गई थी, लेकिन वर्तमान में 545 है। अब हम ये देखते हैं कि लोकसभा में जो स्थानों का जो आवंटन किया जाता है, उसके लिए मुख्य रूप से दो प्रक्रियाएँ अपनाई जाती हैं।
सबसे पहले प्रत्येक राज्य को लोकसभा में स्थानों का आवंटन ऐसी रीति से किया जाता है कि स्थानों की संख्या में उस राज्य की जनसंख्या का अनुपात सभी राज्यों के लिए यथा एक ही हो। यह है लोकसभा के आवंटन की प्रथम प्रक्रिया है। इसके पश्चात उक्त दूसरी जो प्रक्रिया है वह यह है, प्रत्येक राज्य को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में ऐसी रीति से विभक्त किया जाता है कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या को उसको आवंटित स्थानों की संख्या में अनुपात समस्त राज्यों में यथासंभव एक हो। तो हम ये देखते हैं कि जो बयालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1976 में हुआ था, उसमें ये प्रावधान कर दिया गया था कि जब तक 2001 की जनगणना के आंकड़े प्रकाशित नहीं हो जाते, तब तक लोकसभा की सदस्य संख्या 545 ही रहेगी। लेकिन 91वें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के अनुसार अब यह व्यवस्था बढ़ाकर के 2026 तक कर दी गई है। तो हम ये देखते हैं कि जो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था और उसमें ये प्रावधान किया गया था कि 2001 की जनगणना के जब तक आंकड़े नहीं आ जाते हैं तब तक यह सदस्य संख्या 545 होगी। अब इसको बढ़ा करके 2026 तक कर दिया गया है कि 2026 तक लोकसभा की जो सदस्य संख्या है वह 545 ही रहेगी। अब हम बात करते हैं लोकसभा के जो सदस्य हैं उनको किस प्रकार से चुना जाता है। तो लोकसभा के जो सदस्य हैं वो भारत के उन नागरिकों को द्वारा चुने जाएँगे जो कि वयस्क हो चुके हैं, जिनकी आयु 18 वर्ष हो चुकी है। फिर हम बात करते हैं लोकसभा की अवधि की। लोकसभा का गठन पाँच वर्ष के लिए किया जाता है, लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा का विघटन राष्ट्रपति द्वारा पाँच वर्ष के पूर्व भी किया जा सकता है। और अगर लोकसभा का गठन पाँच वर्ष से पहले हो जाता है तो ऐसी स्थिति में मध्यावधि चुनाव होते हैं, क्योंकि संविधान के अनुसार लोकसभा विघटन की स्थिति में छः माह से अधिक नहीं रह सकती। ऐसा इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि लोकसभा की दो बैठकों के बीच का जो अंतराल होता है वो छः महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
तो हमने ये देखा कि लोकसभा की जो अवधि है वो पाँच वर्ष निर्धारित की गई है। इसके बाद हम बात करते हैं लोकसभा के अधिवेशन की। लोकसभा का अधिवेशन एक वर्ष में कम से कम दो बार होना चाहिए, लेकिन लोकसभा के पिछले अधिवेशन की अंतिम बैठक की तिथि तथा आगामी अधिवेशन के प्रथम बैठक की तिथि के बीच छः माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। लेकिन ये अंतराल छः माह से अधिक तभी हो सकता है जब आगामी अधिवेशन से पहले ही लोकसभा का विघटन कर दिया जाए। सिर्फ इसी कंडीशन में छः माह से अधिक बढ़ सकता है। तो हमने देखा कि अधिवेशन है वो वर्ष में दो बार होना चाहिए। इसके अलावा विशेष अधिवेशन का भी प्रावधान किया गया है और विशेष अधिवेशन के लिए कम से कम 110 जो सदस्य हैं वो राष्ट्रपति को लिखित रूप में देंगे सूचना, तभी विशेष जो अधिवेशन है वो राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जाता है। और ऐसी लिखित सूचना है वो बुलाने की तिथि से चौदह दिन पहले देनी पड़ती है और ऐसी सूचना पर राष्ट्रपति या लोकसभा अध्यक्ष अधिवेशन बुलाने के लिए बाध्य भी होता है। फिर हम बात करते हैं अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की। लोकसभा है वो अपने सदस्यों में से ही एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करती है। अध्यक्ष लोकसभा का प्रमुख पदाधिकारी होता है जो कि बैठकों की अध्यक्षता करता है और तथा इसके संचालन को नियंत्रण भी करता है। यहाँ हम ये देखते हैं कि जब अध्यक्ष का जो पद है रिक्त हो जाता है, ऐसी स्थिति में उपाध्यक्ष है अध्यक्ष के पद पर आसीन होता है और संपूर्ण जो कर्तव्य हैं उनका पालन करता है। लोकसभा का जो अध्यक्ष है उसका निर्वाचन लोकसभा के जो सदस्य हैं उनके द्वारा ही किया जाता है और निर्वाचन की तिथि राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित कर इसकी सूचना लोकसभा के महासचिव को दे दी जाती है। निर्धारित तिथि को लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होता है और इसी प्रकार उपाध्यक्ष का भी चुनाव होता है। और जो लोकसभा जो अध्यक्ष है वो निष्पक्ष निर्वाचन द्वारा चुना जाता है और इसलिए ये प्रयास किया जाता है कि जब भी वह सदन की कार्रवाई में जो भी निर्णय करेगा, जो भी बात कहेगा तो वह निष्पक्ष रूप से कहेगा।
फिर हम बात करते हैं वेतन और भत्तों की। तो लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को ऐसे वेतन और भत्ते दिए जाते हैं जो कि संसद विधि द्वारा निर्धारित करे। जो अनुच्छेद 98 है, उसके अनुसार जब तक ऐसी कोई विधि पारित नहीं की जाती, तब तक अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष को ऐसे वेतन और भत्ते दिए जाएँगे, जिसका उल्लेख द्वितीय अनुसूची में किया गया है। तो हमने ये देखा कि लोकसभा के गठन में मुख्य रूप से जो सदस्यों का जो निर्वाचन होता है, वो वयस्क मताधिकार पर होता है और प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली द्वारा होता है, इसलिए इस सदन को लोकप्रिय सदन भी कहा जाता है। और वर्तमान में इसकी जो सदस्य संख्या है, वह 2026 तक 545 है और इसका जो कार्यकाल है, वह पाँच वर्ष है। अगले वीडियो में हम राज्यसभा के गठन के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।